लोग सब चुनाव से पहले कॉंग्रिस ने गुरुवार को प्रेस कॉंफरेंस की। इस दौरान कॉंग्रिस अध्यक्ष मल्लिका अजुन खड़गे, पूर्व अध्यक्ष सोनिया गांदी और राहुल गांदी भी मौजूद रहे। इस दौरान पार्टी के बैंक खातों को के जाने के मुद्दे पर जमकर हमले बोले गए। केंद्र सरकार को केंद्री एजिंसिया का दुरोप्योग और चुनावी चंदों के मुद्दे पर घेरा गया, वही खड़गे, सोनिया, अजय माकन से लेकर, राहुल तक सभी ने मौदी सरकार को जमकर घेरा। राहुल ने हम किसी भी चीज के लिए दो रुपे का भुकतान नहीं कर सकते, भले ही आज हमारे बैंक खाते खोल दिये जाए, तो भी भारती लोगतंत्र को काफी चोट पहुचाई जा चुकी है, साथी कॉंग्रेस अध्यक्ष मलिकार जुन खडगे और पूरवध्यक्ष तोरिया गां प्रिया निभा जीमस्टर्ट मैंच्तर्ट अंध यूव यू है जआ कि वार्थ यू आवरे अग्यटि वरी सा भी आंप्यूर्य कोई दे कि लिए खुकी हैं। अधर स्वां लुप्यूर्ट एग्यूर्ची का यूष सा वलीन है कि तनीर हे लिले सिएी संवाबे लूटर् for anything and it has been orchestrated to cripple us in the elections even if our bank accounts are unfrozen today huge amount of damage has been done to Indian democracy Supreme Court ने जिस चुनावी चंदा बॉंड को illegal और unconstitutional कहा उस scheme के तहत मुझूदा सत्ताधारी दल ने हजारो करोड रुपे से ज़्यादा अपने अकाउंट में भर लिया है और दूसरी तरफ साजिस साजिशन मुख्विपक्षी दल का बैंक अकाउंट फ्रीज कर दिया गया है ताकि हम पैसों के आभाव में बराबरी से चुनाऊं ना लड़े और ना लड़ पाए ये सत्ताधारी दल दौरा एक खतरनाक खेल है इसके दूरगामी प्रभाव होंगे क्योंकि अगर डेमोक्रसी को इस देश में बचाना है तो लेविल प्राइंग ग्राउंड होना चाहिए ये इसूम आनि रप टोड़ा गचिम्य आनिस दूरा अगिक मेंसा ख्रभाव टोराईकि लाहा आनिस इस आनिस तो इसторग आनिस प्रशा का लगश मेंसाओ गिए Ariana Chicken चैंट इसे अश्ये मेंदी आखतरो is underway by the Prime Minister to cripple the Indian National Congress financially. Funds collected from the public are being frozen and money from our accounts is being taken away forcibly. However, even under these most चालंगी चर्कॉंस्तांसे, we are doing our very best to maintain the effectiveness of our election campaign.